हेलो दोस्तों, welcome back to our channel StudyIQ Judiciary. दोस्तों आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन में करने वाले हैं लेक्चर नंबर 9 और इसमें हम डिस्कशन करेंगे the concept of Waqf. Lecture number 8 of Muslim law में हमने the concept of will discuss किया था और मैंने विल जितने भी एंगल से आपको समझा सकता था समझा दिया था। I hope एक घंटे के उस लेक्चर में आपने विल के टॉपिक को कवर किया होगा। अगर आपने विल के टॉपिक को कवर नहीं किया है तो वक्फ आपको उतने अच्छे से समझ में नहीं आएगा। वक्फ होता क्या है? जब हम बात करते हैं इस्लामिक लॉ के कॉन्सेप्ट से तो हमें देखने को मिलता है कि जो वक्फ का कॉन्सेप्ट है वो कुरान में नहीं प्रोवाइड किया गया है, लेकिन एक ये जो है क्या है, ट्रेडिशन है, प्रॉफिट मोहम्मद का जो सुन्ना है वो है, जिसके अकॉर्डिंग कोई भी व्यक्ति अपनी किसी भी प्रॉपर्टी को, चाहे वो मूवेबल प्रॉपर्टी हो, इमूवेबल प्रॉपर्टी हो, टेंजेबल प्रॉपर्टी हो, इनटेंजेबल प्रॉपर्टी हो, परमानेंटली गॉड को ओनरशिप ट्रांसफर कर देता है और उसको गॉड को ओनरशिप ट्रांसफर करने के बाद उसके पास उस प्रॉपर्टी में कोई भी अधिकार नहीं रह जाते हैं और उस प्रॉपर्टी का मूवेबल या immovable property, tangible intangible property का जो भी इस्तेमाल किया जाता है वो इस्लामिक लॉ के रिलीजियस, पायस और चैरिटेबल पर्पस के लिए किया जाता है। इसका मतलब एक व्यक्ति अपनी कोई भी प्रॉपर्टी परमानेंटली अल्लाह के नाम पर ट्रांसफर कर रहा है for the welfare of Islamic law और उसका मेन मोटिव है कि उस प्रॉपर्टी से होने वाली कोई भी इनकम या फिर उस प्रॉपर्टी का कोई भी बेनिफिट से क्या किया जा रहा है, इस्लामिक लॉ में चैरिटेबल, पायस और जो है रिलीजियस प्रोस्पेक्टिव से उसका इस्तेमाल किया जा रहा है। इसी प्रोसेस को हम वक्फ बोलते हैं और लेक्चर नंबर 9 में आज हम इसी का डिस्कशन करने वाले हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि मुस्लिम लॉ की एक सीरीज हम कर रहे हैं जिसका आज लेक्चर नंबर 9 है और इसमें हम मोहम्मदन लॉ की अकील अहमद ना, नामक किताब से सारे लेक्चर्स को कवर कर रहे हैं। मूविंग अहेड, अगर आपको इस क्लास की पीपीटी चाहिए या फिर जो भी कंटेंट मैं आपके साथ डिस्कशन करूंगा वो चाहिए तो आप मुझसे Apurva Sharma official Telegram group पर ज्वाइन कर सकते हैं। यहां पर मैं डेली आपको क्लास के बाद सारी जो है कंटेंट प्रोवाइड करता हूं। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, डेली बेसिस पर हम यहां पर एमसीक्यूज करते हैं, प्लस आपको मैं legal as well as general current affairs भी आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। जो भी बच्चे सिविल जज जूनियर डिवीजन की तैयारी कर रहे हैं उनका कोई भी डाउट है या फिर वो मुझसे कैसे भी कनेक्ट होकर कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो वो Apurva Sharma 252 के इस इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हैं और यहां पर मुझसे सारी चीजें डिटेल में डिस्कस की जा सकती हैं। अब एक important announcement, StudyIQ Judiciary live foundation batch 3 जो कि हमारा थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई से स्टार्ट होने वाला है, ये प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक का पूरा गाइडेंस प्रोग्राम है। इसमें आपको लाइव क्लासेस दी जाएंगी और 12 मंथ में कॉम्प्रिहेंसिवली सिविल जज जूनियर डिवीजन बनने का आपका सपना साकार कराया जाएगा। इसमें डेली बेसिस पर आपको दो क्लासेस देखने को मिलती हैं। पहली क्लास जो होती है वो Major लॉ की होती है, दूसरी क्लास हमें Minor लॉ की देखने को मिलती है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि इसमें आपको मेंटर्स भी दिए जाते हैं, मेंस प्रोस्पेक्टिव से क्लास नोट्स तो मिलेंगे ही मिलेंगे, प्लस हर एक क्लास के हैंड रिटन नोट्स भी आपको मेंस प्रोस्पेक्टिव से दिए जाएंगे। प्रीलिम्स के लिए डेली बेसिस पर आपकी जो है क्या एमसीक्यू प्रैक्टिसेस कराई जाती हैं, प्लस आपको क्लास के क्रक्स भी दिए जाते हैं जो कि आपके प्रीलिम्स को, सिलेबस को रिवाइज करने में बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं। तो ये पी टू आई बैच है जिसमें हम आपके प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू की पूरी तैयारी कराते हैं। और जो भी लाइफ फाउंडेशन बैच थ्री के बच्चे किसी भी स्टेट का अगर मेंस क्वालिफाई करते हैं तो उनको StudyIQ हेडक्वार्टर्स बुलाया जाता है और StudyIQ हेडक्वार्टर्स बुलाकर इंटरव्यू की तैयारी कराई जाती है। और वेरियस मॉक्स देने के बाद आप अपने स्टेट के इंटरव्यूज को अच्छे से परफॉर्म कर सकते हैं। अगर आपको लाइफ फाउंडेशन बैच थ्री ज्वाइन करना है तो आपको मेरा कोड APU यूज करना होगा और चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे में इसमें अपने आप को क्या कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात कि इकतीस जुलाई दो हज़ार तेईस से इसकी लाइव क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं। चलिए तो अब स्टार्ट करते हैं अपनी class, the concept of a valid Waqf. सबसे पहले वक्फ होता क्या है और वैलिड वक्फ का यहां पर मतलब क्या है। एक मुस्लिम व्यक्ति जो अपनी किसी भी प्रॉपर्टी को, ए सपोज करिए ये कौन है, मुस्लिम व्यक्ति है जो अपनी किसी भी प्रॉपर्टी को, चाहे वो उसकी इमूवेबल प्रॉपर्टी हो या फिर कोई मूवेबल प्रॉपर्टी हो, इसको परमानेंटली क्या कर रहा है, डेडिकेट कर रहा है, इसको ट्रांसफर कर रहा है on the name of Allah. मतलब वो किसी भी अपनी मूवेबल इमूवेबल प्रॉपर्टी को परमानेंटली अल्लाह के नाम पर ट्रांसफर करता है। किसके लिए? For the charitable pious purpose और रिलीजियस पर्पस के लिए, कि जो भी प्रॉपर्टी उसके द्वारा दी जा रही है उसका इस्तेमाल जो है रिलीजियस पर्पस के लिए किया जाएगा, चैरिटेबल पर्पस के लिए किया जाएगा या फिर पायस पर्पस के लिए किया जाएगा। यही कॉन्सेप्ट है हमारे इस्लामिक लॉ के वक्फ का। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात कि वक्फ का कॉन्सेप्ट हमें ना तो कुरान में देखने को मिलता है, लेकिन एक रिलीजियस प्रैक्टिस है जो कि लॉन्ग टाइम से की जा रही है और प्रॉफिट मोहम्मद साहब के टाइम से ही ये हमें देखने को मिलती है। इसी वजह से इस्लामिक लॉ के इस कॉन्सेप्ट को यहां पर पूरी तरीके से क्या किया गया है, इस्लामिक लॉ के कॉन्सेप्ट में रखा गया है। रीड करते हैं, the institution of Waqf is a unique feature of a social economic framework of the Mohammedan law. ये क्या है? ये एक हमारा सोशल इकोनॉमिक फ्रेमवर्क है जो कि सोसाइटी के फंक्शन से निकला है और मोहम्मदन लॉ के कॉन्सेप्ट में इसको इनकॉर्पोरेट किया गया है। The Waqf a property means to dedicate a movable or move, immovable property in the name of Allah for the religious, pious and the charitable purpose. कोई भी इंसान अपने वक्फ के थ्रू, मतलब सबसे पहले ये समझ लीजिए, अगर कोई भी मुस्लिम है वो साउंड माइंड है और मेजर है और एब्सोल्यूट ओनर है किसी भी प्रॉपर्टी का, either that is a movable property or the immovable property. So he has the right to transfer the property on the name of Allah for the three purposes. पहला है आपका रिलीजियस पर्पसेस, दूसरा पायस और तीसरा जो है चैरिटेबल पर्पसेस। और इसी चीज को हम क्या बोलते हैं, इसी चीज को हम जो है इस्लामिक लॉ के वक्फ के कॉन्सेप्ट को बोलते हैं। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जो भी व्यक्ति वक्फ को बनाता है उसको हम वाकिफ बोलते हैं। और एक बार किसी भी इस्लामिक मुस्लिम व्यक्ति ने वक्फ को बना दिया है तो आप उससे क्लियरली ये समझ सकते हैं कि उसके पास उस प्रॉपर्टी के सारे अधिकार खत्म हो चुके हैं, अब सारे राइट जो है उसके जो है अल्लाह में जा चुके हैं और अल्लाह अब उस प्रॉपर्टी के एब्सोल्यूट ओनर हैं। उस प्रॉपर्टी को वो ना तो किसी भी थर्ड पर्सन को बाद में ट्रांसफर कर सकता जब उसने वक्फ बना दी, ना ही उसको गिफ्ट किया जा सकता। मतलब जैसे ही आपने वक्फ बना दी आपके उस प्रॉपर्टी से तुरंत ही जो है क्या होंगे, अधिकार खत्म हो जाएंगे और वो जो है अल्लाह के नाम पर वेस्ट करा दिए जाएंगे। और अल्लाह के नाम पर वो प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो गई तो उसका ना गिफ्ट होगा, ना सेल होगी, ना लीज होगी, ना मोर्टगेज होगी, क्योंकि जिसने वो किया है, जो उस प्रॉपर्टी का एब्सोल्यूट ओनर था, उसके राइट वहां से खत्म हो जाएंगे। और उस प्रॉपर्टी का जो है क्या यूज किया जाएगा, रिलीजियस पर्पस के लिए, पायस पर्पस के लिए और चैरिटेबल पर्पस के लिए। ठीक, as per the definition under the Muslim Waqf Validating Act 1930, section 2 of the act defines Waqf as a permanent dedication by a person professing the Musalman faith of any property for any purpose recognised by the Muslim law as a religious, pious और दी चैरिटेबल पर्पस। ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है कि जो भी हमारा जो मुस्लिम वक्फ वैलिडेटिंग एक्ट 1930 है उसका सेक्शन नंबर 2 क्लियर करता है कि ऐसा कोई भी व्यक्ति जिसने इस्लाम को क्या कर रखा है, इस्लाम को अपना रखा है या फिर वो जो है मुस्लिम धर्म से जन्म लिया है और इस मुस्लिम धर्म की जो भी आइडियोलॉजी है उसमें बिलीव करता है, वो व्यक्ति जो है इस्लामिक लॉ के किसी भी प्रोस्पेक्टिव में, चाहे वो रिलीजियस हो, पायस हो, चैरिटेबल हो, ठीक है, उस मोटिव को ध्यान में रखते हुए अपनी प्रॉपर्टी को परमानेंटली डेडिकेट कर रहा है। ये जो है सेक्शन नंबर 2 की डेफिनेशन है। अब यहां पर समझने वाली बात एक है कि अगर कोई भी मुसलमान व्यक्ति ऐसी कोई वक्फ बना रहा है जो कि इस्लामिक लॉ के कॉन्सेप्ट में पूरी तरीके से सेट नहीं हो रही है या फिर वॉयलेटिव है किसके, इस्लामिक लॉ के कॉन्सेप्ट के, तो वो सारी वक्फ वक्फ क्या मानी जाएंगी, वो सारी जो है वॉइड वक्फ मानी जाएंगी, उनकी कोई वैलिडिटी नहीं होगी। सबसे पहले यहां पर आप इसको इस तरीके से समझते, समझ सकते हैं कि एक प्रॉपर्टी है, सपोज करिए मिस्टर ए एक मुस्लिम व्यक्ति हैं, इनकी एक प्रॉपर्टी है जिसमें क्या कहते हैं, जिसको वो परमानेंटली डेडिकेट करना चाहते हैं जो है किसके, वक्फ के थ्रू। अब ये परमानेंट डेडिकेशन जो वक्फ के थ्रू इस प्रॉपर्टी का किया जा रहा है वो किसके लिए किया जा रहा है, सपोज करिए यहां पर वो एक लिकर की शॉप खोलने के लिए किसी को ये जो है क्या कर रहे हैं, वक्फ बनाकर प्रॉपर्टी दे दे रहे हैं, या फिर किसी भी इलीगल प्रोस्पेक्टिव को करने के लिए उस प्रॉपर्टी का वक्फ क्रिएट कर दिया जा रहा है। तो ये सारी वक्फ जो है इनवैलिड मानी जाएंगी, क्योंकि यहां पर स्पेसिफिकली इस डेफिनेशन में आपको देखने को मिल रहा है कि Waqf as a permanent dedication by a person professing the Musalman faith for any property for any purpose recognised by the Muslim law, ठीक, जो कि मुस्लिम लॉ में रिकॉग्नाइज किया गया हो और वो पर्पस जो है तीन चीजों से रिलेटेड होना चाहिए। पहला होना चाहिए रिलीजियस, पायस और दी चैरिटेबल पर्पस। तो जहां पर मुस्लिम लॉ से रिलेटेड और इन तीनों चीजों से रिलेटेड कोई भी वक्फ क्रिएट किया गया है वो सारे वक्फ जो है वॉइड वक्फ माने जाते हैं। Clear? A waqf can be created through a deed in writing और ओरली। तो ओरली भी और राइटिंग दोनों ही तरीके से जो है क्या किया जा सकता है, किसी भी मुस्लिम के द्वारा वक्फ को क्रिएट किया जा सकता है। A written waqf deed is endorsement is called the waqf नामा। ठीक, तो यहां पर क्या कह रहा है कि जो भी हमारी रिटन में, राइटिंग में कोई भी वक्फ बनाई जा रही है उसको जो है वक्फनामा के नाम से जाना जाता है। क्लियर? सबसे अब आते हैं इसके एसेंशियल ऑफ वक्फ पे कि क्या क्या एसेंशियल्स होते हैं। तो हमें दोनों ही प्रोस्पेक्टिव से समझना है। सबसे पहले हम सुन्नी लॉ के प्रोस्पेक्टिव से समझते हैं कि क्या क्या एक एसेंशियल कंडीशन है वैलिड वक्फ को बनाने के लिए। तो सबसे पहले एक permanent dedication of any property, कोई भी सुन्नी मुस्लिम जो है अपनी प्रॉपर्टी का क्या करे, परमानेंट डेडिकेशन करे। द डेडिकेटर दैट मींस वाकिफ, ठीक, जो भी व्यक्ति अपनी प्रॉपर्टी को डेडिकेट करना चाह रहा है अल्लाह के नाम पर, उसको क्या हम वाकिफ बोलते हैं। Should be a person professing the Musalman faith and of the sound mind. ठीक, तो यहां पर दूसरी कंडीशन क्या है, पहली तो हमने देख ली कि परमानेंटली वो अपनी प्रॉपर्टी को either movable, immovable, tangible, intangible property को अल्लाह के नाम पर क्या कर रहा है, अल्लाह के नाम पर ट्रांसफर कर रहा है, जो वाकिफ है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात कि वो वाकिफ क्या होना चाहिए, मुस्लिम फेथ में बिलीव करता हो और वो जो है साउंड माइंड व्यक्ति होना चाहिए। क्लियर? तो एक साउंड माइंड मुस्लिम जिसने मेजोरिटी को अटेन कर रखा है और वो जो है किसी भी प्रॉपर्टी का एब्सोल्यूट ओनर है, तो उसके पास अधिकार है कि वो जो है अल्लाह के नाम पर किसी भी प्रॉपर्टी को ट्रांसफर कर सकता है और उसकी वैलिड वक्फ बना सकता है। ठीक, and not a minor और दी ल्यूनेटिक। इसका मतलब क्या हुआ कि वो जो है मेजर होना चाहिए और ल्यूनेटिक और अनसाउंड माइंड व्यक्ति कभी भी वक्फ नहीं बना सकते। अगर किसी भी माइनर ने और ल्यूनेटिक ने वक्फ को क्रिएट कर दिया है तो ऐसे में वो वॉइड वक्फ डिक्लेयर कर दी जाती है। तीसरा, the dedication should be for the purpose recognised by the Muslim law as the religious, pious and the charitable purpose. ठीक, और जो वक्फ क्रिएट की जा रही है वाकिफ के द्वारा, जो मुस्लिम व्यक्ति है उसके द्वारा, उसका एक ही मोटिव होना चाहिए कि इस्लामिक लॉ में जो भी पर्पस रिकॉग्नाइज किए गए हैं, बेसिकली हमारा किसके लिए, चैरिटेबल, पायस और दी रिलीजियस पर्पस के लिए वो वक्फ जो है क्या की जानी चाहिए, बनाई जानी चाहिए। तो ये जो है क्या हो गई, इस सुन्नी लॉ की जो है एसेंशियल वैलिड कंडीशन हो गई कि अगर कोई भी सुन्नी मुस्लिम वक्फ बनाना चाहता है तो उसको ये सारी कंडीशन फुलफिल करनी होंगी। मूविंग अहेड, अब आते हैं सियास के ऊपर। तो सियास कहते हैं it must be a perpetual, मतलब यहां पर क्या कह रहा है कि एक मुस्लिम, शिया मुस्लिम वक्फ बनाना चाह रहा है तो तीन जो है मेजर कंडीशंस यहां पर देखने को मिलेंगी। सबसे पहले वो जो है मेजर होना चाहिए, साउंड माइंड होना चाहिए और वो जो है क्या मुस्लिम होना चाहिए, तभी वक्फ बना सकता है। उसके साथ वो जो प्रॉपर्टी डेडिकेट कर रहा है वो कैसी होनी चाहिए, परपीचुअल, मतलब ये जो है परमानेंट डेडिकेशन होना चाहिए उस व्यक्ति का अल्लाह के नाम पर प्रॉपर्टी का। दूसरा, it must be absolute and unconditional. क्या कह रहे हैं कि एब्सोल्युटली उस प्रॉपर्टी की ओनरशिप जो है अल्लाह के नाम पर ट्रांसफर की जाएगी और उसमें कोई भी कंडीशंस नहीं लगाई जा सकती हैं। अगर शिया लॉ में किसी ने भी वक्फ को बनाया है शिया मुस्लिम के द्वारा और उसमें कोई भी कंडीशन लगा दी गई है तो वो कंडीशंस क्या मानी जाएंगी, वो कंडीशंस एब्सोल्युटली वॉइड कंडीशंस मानी जाएंगी और वक्फ को वैलिड माना जाएगा। इसी वजह से एब्सोल्यूट एंड अनकंडीशनल वक्फ जो है हमेशा बनाई जाती है। तीसरा, possession of the thing appropriate must be given. क्या कह रहे हैं कि प्रॉपर्टी का जो है पजेशन देना भी जो है एक वैलिड शिया लॉ के अकॉर्डिंग वैलिड वक्फ के अंदर ही आता है। The waqf property should be entirely taken out of the waqif, और वाकिफ के पजेशन से वक्फ प्रॉपर्टी को तुरंत के तुरंत ले लिया जाएगा जैसे ही वो वक्फ को क्रिएट करता है। मूविंग अहेड, वक्फ कैसे कैसे बनाई जा सकती है, अब बात करते हैं हम क्रिएशन ऑफ वक्फ के बारे में। तो सबसे पहले by an act of a living person, एक ऐसा व्यक्ति जो कि मुस्लिम है, साउंड माइंड है, मेजर है, उसके एक्ट द्वारा, ठीक है, वो वक्फ को बनाया जा सकता है। इसको हम इंटर वाइवस भी बोलते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, when a person declares that the dedication of his property for the waqf, this can also be done while the person on the death bed, that is मर्जुल मौत, in which case he cannot dedicated more than one third of the property of the waqf। ठीक, तो यहां पर क्या कह रहे हैं कि सबसे पहले जो पहला पार्ट है वो ये समझाने की कोशिश कर रहा है कि एक व्यक्ति मुस्लिम, साउंड माइंड और मेजर है और वो अपनी प्रॉपर्टी को डायरेक्टली गॉड के नाम पर ट्रांसफर कर रहा है, उसको हम वक्फ बोलेंगे, और वो अपने जीवित रहते हुए इस ट्रांजेक्शन को कर रहा है तो वो जो है वैलिड वक्फ मानी जाएगी। लेकिन ऐसा वो व्यक्ति जो कि मर्जुल मौत, मतलब इसका मतलब होता है ऐसी कंडीशन है जहां पर एक व्यक्ति की तबीयत बहुत ज्यादा खराब है और वो डेथ बेड पर पड़ा हुआ है, उसको आभास हो रहा है कि वो जो है आने वाले दस पंद्रह दिन या दो चार दिन में उसकी डेथ हो जाएगी। तो अगर ऐसी कंडीशन में कोई भी मुस्लिम व्यक्ति जो कि साउंड माइंड है और मेजर है अपनी किसी भी प्रॉपर्टी को वक्फ के थ्रू अल्लाह के नाम पर ट्रांसफर करना चाहता है, तब भी वो जो है वैलिड वक्फ मानी जाएगी। लेकिन कंडीशन एक ही लगाई गई है कि वो जो है अपनी प्रॉपर्टी का वन थर्ड शेयर ही जो है क्या कर सकता है, मर्जुल मौत की कंडीशन में वक्फ बनाकर जो है अल्लाह के नाम पर डेडिकेट कर सकता है। विल के कॉन्सेप्ट में मैंने आपको पिछले वाले लेक्चर में समझाया हुआ कि वन थर्ड की कंडीशन कब एप्लीकेबल होती है और क्यों ये रिस्ट्रिक्शन यहां पर लगाई गई है। दूसरा होता है विल के थ्रू कोई भी इंसान जो है अपने वसीयत बनाकर क्या कर सकता है, गॉड के नाम पर किसी भी प्रॉपर्टी को ट्रांसफर कर सकता है। लेकिन इसकी भी एक जो कंडीशन है जो विल में हमने कल पढ़ी थी कि अगर कोई भी इंसान किसी भी व्यक्ति को प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर रहा है विल के थ्रू, तो उसके ऊपर क्या है वन थर्ड प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करने की क्या है पूरी पावर है, लेकिन उससे ज्यादा अगर करता है तो उसको लीगल हेयर्स की परमिशन लेनी होती है। तो अगर कोई भी इंसान विल के थ्रू, विल आपको पता है कब एग्जीक्यूट की जाती है, अगर किसी भी इंसान ने विल को बना दिया है किसी भी प्रोस्पेक्टिव के लिए, तो जब उस इंसान की डेथ हो जाएगी उसके बाद विल क्या की जाएगी, एग्जीक्यूट कराई जाएगी। तो अगर कोई भी इंसान वक्फ बना रहा है किसके थ्रू, विल के थ्रू, तो इस केस में उसके पास अधिकार है कि वन थर्ड प्रॉपर्टी को जो है वो गॉड के नाम पर ट्रांसफर कर सकता है वक्फ को बनाकर। क्लियर। तीसरा होता है by by usage. By usage का मतलब है कि ऐसी सारी प्रॉपर्टियां जो कि बहुत लंबे समय से किसी भी पर्पस के लिए इस्तेमाल की जा रही हैं, मतलब वो पर्पस कौन सा है, इस्लामिक लॉ के रिलीजियस, पायस और चैरिटेबल पर्पस के लिए एक लंबे समय से कोई भी प्रॉपर्टी इस्तेमाल की जा रही है, तो वो ये उसकी भी जो है क्या की जाती है, उसकी भी वक्फ बनाई जा सकती है और वो भी जो है प्रॉपर्टी एज अ वक्फ प्रॉपर्टी ट्रीट करके उसका कंटिन्यूएशन कर दिया जाता है। अब हम बात करते हैं लीगल कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ वक्फ की। सबसे पहले हमें लीगल कॉन्सिक्वेंसेज में आपको मैं सात पॉइंट्स बताऊंगा कि क्या-क्या लीगल कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं वक्फ के, और ये सातों पॉइंट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रीलिम्स में भी इससे क्वेश्चन आता है और मेंस में भी ये हमसे कई बार शॉर्ट नोट्स में पूछ लिए जाते हैं। ठीक, तो सबसे पहला पॉइंट है डेडिकेशन और डेडिकेशन टू गॉड, के जो भी एक्ट किया जा रहा है, किसी भी प्रॉपर्टी को वेस्ट कराया जा रहा है, वो किसके जो है डेडिकेशन में, वो जो है गॉड के डेडिकेशन में डायरेक्टली अल्लाह को ट्रांसफर कर दी जा रही है। ठीक, तो the property vest in the God in the sense that nobody can claim the ownership of it. ठीक, तो जैसे ही एक व्यक्ति ने अपनी वक्फ को बनाया तो उसमें जो भी प्रॉपर्टी उसने ट्रांसफर की तो उस उसके एब्सोल्यूट राइट गॉड के नाम पर ट्रांसफर हो गए, अल्लाह के अल्लाह में वेस्ट कर गए, तो उसको जो है किसी के द्वारा क्लेम नहीं किया जा सकता। दूसरा इररिवोकेबल, अगर एक एक बार में ही जो है विल को बना, वक्फ को बना दिया गया है तो जैसे ही वक्फ क्रिएट की गई है चैरिटेबल, पायस और रिलीजियस पर्पस के लिए, उसके बाद उसको रिवोक नहीं किया जा सकता। उस जिस भी वाकिफ ने विल वक्फ को बनाया है उसके पास या फिर उसके लीगल हेयर्स के पास कोई भी शेयर क्लेम करने का अधिकार नहीं होता है। तीसरा होता है परमानेंट एट द परपीचुअल, ये हमेशा जो है परमानेंट फॉर्म में अपनी प्रॉपर्टी को डेडिकेट की जाती है अल्लाह के नेम पर। कोई भी वक्फ जो है टेम्पररी पीरियड के लिए या फिर किसी भी जो है शॉर्ट पर्पस के लिए नहीं बनाई जा सकती। It means जब भी कोई वक्फ बनाई जाएगी तो वो परमानेंटली प्रॉपर्टी जो भी चाहे मूवेबल हो या इमूवेबल हो अल्लाह के नाम पर ही वेस्ट कराई जाएगी, और वो प्रॉपर्टी पूरी तरीके से अल्लाह के नाम पर वेस्ट होते ही वो जो है क्या उसको कभी भी वापस नहीं लिया जा सकता। इसी वजह से इसको हम परपीचुअल और परमानेंट वक्फ के नाम से भी जानते हैं। चौथा होता है इनएलिएबल। ठीक, इनएलिएबल का मतलब क्या है, since waqf property belongs to the God, no human being can alienate it for himself for any other person, it can be sold और गिवन अवे टू एनीबडी। तो यहां पर क्या कह रहा है कि ये इनएलिएबल प्रॉपर्टी है, इसका मतलब एक बार जैसे ही आपने वक्फ के थ्रू प्रॉपर्टी को गॉड के नाम पर ट्रांसफर कर दिया है उसके बाद कोई भी ह्यूमन बीइंग उसको एलिनेट नहीं कर सकता है, ना ही अपने इस्तेमाल के लिए उसमें कोई भी प्रॉपर्टी का कोई भी हिस्सा ले सकता है। फिफ्थ पॉइंट है pious and the charitable use. Pious and the charitable use का मतलब या, या तो आप जो है जो भी मुस्लिम लॉ का ऑब्जेक्टिव है उसके रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से पायस और चैरिटेबल पर्पस के लिए उस प्रॉपर्टी को अल्लाह के नाम पर डोनेट कर रहे हैं, अल्लाह के नाम पर ट्रांसफर कर रहे हैं, यही इसका मेन मोटिव होना चाहिए। और किसी भी इलीगल पर्पस के लिए कोई भी वक्फ क्रिएट नहीं की जा सकती, या फिर ऐसी कोई कंडीशन जो कि इस्लामिक लॉ के अगेंस्ट है उसके लिए अगर परमानेंट डेडिकेशन किया जा रहा है किसी भी वाकिफ के द्वारा अल्लाह के नेम पर, तब भी वो सारी जो है क्या मानी जाएंगी, वो सारी वक्फ जो है वैलिड वॉइड वक्फ मानी जाती हैं। तो बेसिक पर्पस क्या है? बेसिक पर्पस है कि एक मुस्लिम व्यक्ति जो कि साउंड माइंड है और मेजर है, वो अपनी इच्छा के अनुसार किसी भी प्रॉपर्टी को जो उसके पास है वो अल्लाह को देना चाह रहा है, जिससे कि इस्लामिक धर्म का जो है क्या किया जा सके, इस्लामिक धर्म के लिए उसकी प्रॉपर्टी का इस्तेमाल किया जा सके। और जैसे ही वो प्रॉपर्टी अल्लाह के नाम पर वेस्ट करेगी, उस उस प्रॉपर्टी पर उसके किसी भी लीगल हेयर्स का और उस व्यक्ति का सारे अधिकार खत्म हो जाएंगे और उस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल रिलीजियस, चैरिटेबल और पायस पर्पस के लिए किया जाएगा। और वो रिलीजियस, चैरिटेबल और पायस पर्पस जो है इस्लामिक लॉ के अकॉर्डिंग होना चाहिए, इस्लामिक लॉ के कॉन्ट्राडिक्शन में वो चीजें नहीं होनी चाहिए। सिक्स है extension of right of the वाकिफ। जैसे ही प्रॉपर्टी जो है ट्रांसफर हुई, वेस्ट की गई वक्फ के द्वारा अल्लाह के नाम पर, वैसे ही क्या होंगे, वैसे ही जो है जिस जो भी वाकिफ होगा, प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करने वाला व्यक्ति होगा, उसके सारे अधिकार प्रॉपर्टी से खत्म हो जाएंगे। और लास्ट पॉइंट होता है power of court to inspect. ठीक, यहां पर कोर्ट के पास पावर है कि अगर किसी भी इंसान ने वक्फ को बनाकर प्रॉपर्टी को गॉड को ट्रांसफर कर दिया है और उसको इस्लामिक लॉ के प्रोस्पेक्टिव से, इस्लामिक लॉ के वेलफेयर के लिए यूज नहीं किया जा रहा है, अगर ऐसी कोई सूचना मिलती है तो 1955 के WAQF act के तहत जो है उस प्रॉपर्टी का मिसयूज करने वालों के अगेंस्ट में एक्शन लिया जा सकता है और कोर्ट इन सब चीजों की क्या कर सकती है, इन सब चीजों की इंफॉर्मेशन जुटा सकती है और मैटर को अपने सामने सुन सकती है। क्लियर? तो ये सात बेसिक एसेंशियल कंडीशन है किसी भी वक्फ को क्रिएट करने की। अब हम बात करते हैं ऑफिस ऑफ मुतावल्ली की। अब देखिए मुतावल्ली क्या होता है। अब अब तक हम दो टर्मिनोलॉजी को समझ चुके हैं। पहला टर्म होता है हमारा वक्फ, जिसमें एक मुस्लिम व्यक्ति जो साउंड और मेजर माइंड का है, साउंड माइंड है और मेजर व्यक्ति है, मतलब 18 साल की एज को कंप्लीट कर चुका है, वो अपनी प्रॉपर्टी को अल्लाह को जो है इस्लामिक प्रोस्पेक्टिव के पर्पस के लिए यूज किए जाने के लिए ट्रांसफर कर रहा है। अब ये प्रॉपर्टी जैसे ही ट्रांसफर कर दी जाएगी, राइट्स खत्म हो जाएंगे वाकिफ के, और इस प्रॉपर्टी के लिए एक मुतावल्ली अपॉइंट किया जाएगा। अब ये मुतावल्ली होगा कौन और इसका क्या काम होगा? तो सबसे पहले कोई भी व्यक्ति जो कि मुस्लिम है, साउंड माइंड है, उसको जो है क्या किया जा सकता है, प्रॉपर्टी का मुतावल्ली अपॉइंट किया जा सकता है। वो प्रॉपर्टी जिसको कि वक्फ के थ्रू ट्रांसफर कर दिया गया है अल्लाह के नेम पर। अब इनका काम क्या होगा, ये एज अ मैनेजर काम करेंगे उस प्रॉपर्टी का, और इनका भी प्रॉपर्टी से कोई भी पर्सनल इंटरेस्ट नहीं होगा, बस ये जो है प्रॉपर्टी के केयर टेकर कहलाएंगे। क्लियर? तो मुतावल्ली क्या है, जो भी प्रॉपर्टी वक्फ में डोनेट की जा रही है, अल्लाह के नाम पर वेस्ट कराई जा रही हैं, उनके मैनेजर्स को या फिर उनके मैनेजमेंट को करने वाले लोगों को हम मुतावल्ली बोलते हैं। ठीक, तो मुतावल्ली is nothing but a manager of a waqf. मुतावल्ली क्या है? मुतावल्ली कोई भी ऐसी पोस्ट नहीं है जो कि वक्फ प्रॉपर्टी में किसी भी इंसान के राइट्स को जनरेट करे, ये सिर्फ उस प्रॉपर्टी के मैनेजर का नाम है जो उस प्रॉपर्टी को मैनेज करेगा। He is not owner और even a trustee of a property, और वो ना तो ओनर हो सकता है और ना ही ट्रस्टी हो सकता है। He is only the superintendent whose job is to see that the usufruct of the property are being utilized for a valid purpose and desired by the वाकिफ। ठीक, तो यहाँ पर इसका काम क्या होगा, बेसिक काम होगा यहाँ पर मुतावल्ली का कि जो भी वक्फ को बनाने का मेन मोटिव था, मेन एम था वाकिफ का, उस चीज के लिए उस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा। Clear? He has to see that the intent beneficiary are indeed getting the benefits, thus he only has limited control over the usufruct. ठीक, तो यहाँ पर क्या है, उस प्रॉपर्टी को उस ही चीज के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है जिस मेन पर्पस के लिए उसको वक्फ में अल्लाह के नाम पर डिवोट किया गया है या नहीं। यही मुतावल्लीस का काम होता है और वो मुतावल्लीस सिर्फ और सिर्फ प्रॉपर्टी के मैनेजर कहलाते हैं, इनका कोई भी पर्सनल इंटरेस्ट इस प्रॉपर्टी में नहीं होता है। Who can be a मुतावल्ली? मुतावल्ली कौन हो सकता है, किस व्यक्ति को मुतावल्ली अपॉइंट किया जा सकता है? A person who is major और sound mind and who is capable of being perform the functioning of a waqf as desire by a waqif can be appointed as a mutawalli. ठीक, तो यहां पर एक व्यक्ति जो क्या है, मेजर है, साउंड माइंड है और कैपेबल है सारे डिसीजंस लेने के लिए उस प्रॉपर्टी के लिए जिसका मुतावल्ली या मैनेजर उस प्रॉपर्टी का जो है क्या किया जा रहा है, उसको अपॉइंट किया जा रहा है। और ये अपॉइंट किसके द्वारा किया जाएगा? ये अपॉइंट जो है मुतावल्ली वाकिफ के द्वारा किया जाएगा, जिसने वो जो है क्या है वक्फ को बनाया है। ये जो है मेल हो सकते हैं या फीमेल हो सकते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मेन फर्क पड़ता है कि ये जो है साउंड माइंड होने चाहिए, मेजर होने चाहिए और इनकी जो है मेंटल कैपेसिटी ऐसी हो या फिजिकल कैपेसिटी ऐसी हो कि जिस प्रॉपर्टी को वक्फ में दिया जा रहा है उसके लिए उस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल हो रहा है या नहीं हो रहा, ये जो है देखरेख करते रहे। क्लियर? अब आता है kinds of waqf. Kinds of waqf की जब हम बात करते हैं तो दो तरीके के वक्फ हमको देखने को मिलते हैं। पहला होता है पब्लिक वक्फ और दूसरा होता है प्राइवेट वक्फ। जब हम पब्लिक वक्फ की बात करते हैं तो प्रॉपर्टी को परमानेंटली डेडिकेट किया जा रहा है किसके, अल्लाह के नेम पर, और उस प्रॉपर्टी का जो है इस्तेमाल किसके लिए किया जा रहा है, उस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल किया जा रहा है पब्लिक के वेलफेयर के लिए, या फिर जितने भी मुस्लिम लोग हैं उसका जो है पूरी तरीके से क्या कर रहे हैं, बेनिफिट ले पा रहे हैं। तो वो सारी चीजें किस में आती हैं, पब्लिक वक्फ के अंदर आती हैं। ठीक, it is created for the public religious and the charitable purpose like wells, bridges, roads, या फिर कोई भी प्रॉपर्टी है जो कि मॉस्क के बगल वाली प्रॉपर्टी है, तो जिसकी वो प्रॉपर्टी है उसने बोल दिया कि जब भी यहाँ पर जमात आएगी या फिर जो है यहाँ से लोग गुजर रहे होंगे तो उस टाइम पर जो है इसमें आराम कर सकते हैं। तो ये जो भी प्रॉपर्टियां पब्लिक वेलफेयर के लिए बनाई जाती हैं उनको हम जो है पब्लिक वक्फ के अंदर रखते हैं। Private waqf means this type of waqf is created for the settlers own family and his descendant and is also known as waqf ul aulad. It is a kind of family settlement in the form of a waqf. ठीक, तो प्राइवेट वक्फ क्या होती है, वक्फुल औलाद का जो कॉन्सेप्ट है वो प्राइवेट वक्फ के अंदर फॉल करता है, जहां पर एक फैमिली के कुछ लोग जो है अपने किसी भी काम को करने के लिए वक्फ की प्रॉपर्टी मतलब वक्फ को क्रिएट कर लेते हैं। तो वो सारी चीजें क्या होती हैं, प्राइवेट वक्फ के अंदर आती हैं। अब बात होती है कि कौन-कौन जो है प्रॉपर्टी को क्रिएट कर सकता है या फिर कौन-कौन लोग जो है वक्फ को बना सकते हैं। ठीक, तो the person constituting waqf of his own property is known as founder of the waqf और वाकिफ। सबसे पहली इंपॉर्टेंट कंडीशन कि जो भी व्यक्ति जो है वक्फ को बनाना चाह रहा है वो एब्सोल्यूट ओनर होना चाहिए उस प्रॉपर्टी का, तभी वो क्या कर सकता है, तभी वो जो है उस प्रॉपर्टी को वक्फ जो है बना सकता है। To become a waqif, a person dedicating the property must be competent enough to do so according to the provision of law. और जिस भी जिस भी वा, वाकिफ ने वो वक्फ बनाई है उसकी प्रॉपर्टी है, प्लस उस वक्फ को बनाने के लिए वो पूरी तरीके से कॉम्पिटेंट है, तभी वो जो है क्या कर सकता है, वक्फ को बना सकता है। दूसरा, a person may admitted the capacity but may not have any right to constitute a waqf. ठीक, जहां पर पर्सन के पास कैपेसिटी है कि वो वक्फ बना सकता है, लेकिन उसके पास उसके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगी हुई हैं कि वो प्रॉपर्टी तो उसकी है लेकिन उस प्रॉपर्टी को वो जो है दूसरे पर्पसेस के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता। तो ऐसे सारे लोग जिनकी प्रॉपर्टी होते हुए भी दूसरी चीजों के लिए इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं होती है, वो लोग कभी भी वक्फ क्रिएट नहीं कर सकते हैं। तीसरा, a person can dedicated his entire property for the creation of waqf, but in case of the testamentary waqf more than one third of the property can be can not be dedicated. क्या कह रहे हैं कि ऐसे सारे लोग जिनके पास अधिकार है कि उन्हीं की एंटायर प्रॉपर्टी है और वो जो है क्या करना चाहते हैं, वक्फ को क्रिएट करना चाहते हैं, लेकिन जब हम बात करते हैं टेस्टामेंट्री वक्फ की तो उसमें वो जो है वन थर्ड वाला रूल एप्लीकेबल होता है कि वन थर्ड प्रॉपर्टी से ज्यादा, वन थर्ड से ज्यादा टोटल प्रॉपर्टी की वक्फ क्रिएट वो नहीं कर सकते। क्लियर? तो ये था हमारा पूरा का पूरा वक्फ का कॉन्सेप्ट। अब हम बात करते हैं कि वक्फ कब कंप्लीट मानी जाती है। ठीक, सबसे पहले आपने वक्फ बना दी, उसको जो है कब उसका कंप्लीशन माना जाएगा। तो waqf can be completed by the following modes. ठीक, कौन कौन से मोड से? सबसे पहले जब भी कोई इंसान जो कि मुसलमान है और मुस्लिम फेथ में बिलीव करता है, वो मेजर है, साउंड माइंड है और अपने होश और हवास में कोई भी प्रॉपर्टी अल्लाह के नाम पर डेडिकेट कर रहा है, तो वो सारी चीजें जो है वक्फ कहलाएंगी। अब इनको कब कंप्लीट माना जाएगा कि ये जो है वक्फ कंप्लीट हो गई है? सबसे पहले where a third person is appointed as a first mutawalli, जब किसी भी वक्फ प्रॉपर्टी का जो है कोई भी इंसान को मुतावल्ली अपॉइंट कर दिया जाएगा तो ये मान लिया जाएगा कि जैसे ही मुतावल्ली अपॉइंट होगा वक्फ को क्रिएट करने के बाद में कि वो जो है वक्फ का ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो गया है। दूसरा, where the founder constitute himself as a first mutawalli, जहां पर जो भी वक्फ बनाने वाला व्यक्ति है उसके पास ये अधिकार होता है कि वो खुद ही जो है क्या हो सकता है, उस प्रॉपर्टी का मैनेजर बन सकता है, मुतावल्ली बन सकता है और वो प्रॉपर्टी वेस्ट तो एब्सोल्युटली अल्लाह में करेगी, लेकिन उसकी केयर टेकिंग के लिए, देखरेख के लिए वो जो है खुद जो है मैनेजर बन सकता है, मुतावल्ली बन सकता है। उसके पास कोई अधिकार नहीं होगा उस प्रॉपर्टी को आगे फर्दर ट्रांसफर करने का, सेल करने का, लीज करने का, मोर्टगेज करने का, या फिर उसकी इनकम को अपने लिए इस्तेमाल करने का। ठीक, वो सिर्फ और सिर्फ एज अ मुतावल्ली काम करेगा, क्योंकि सारे राइट जैसे ही उसने वक्फ को क्रिएट किया वो अल्लाह में वेस्ट कर गए और उसके सारे राइट्स उस प्रॉपर्टी से पूरी तरीके से खत्म हो गए। तीसरा होता है डिलीवरी ऑफ पोजेशन। जैसे ही वक्फ बनाकर किसी भी प्रॉपर्टी को डिलीवर कर दिया तो ये माना जाता है कि वक्फ पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट सवाल ये भी उठता है कि वक्फ और ट्रस्ट में क्या डिफरेंसेस हैं। देखो, वक्फ में कोई भी इंसान परमानेंटली क्या कर रहा है, परमानेंटली प्रॉपर्टी को डेडिकेट कर रहा है अल्लाह के नेम पर, और उसका पर्पस क्या है कि उसकी प्रॉपर्टी का इस्तेमाल रिलीजियस पर्पस के लिए, चैरिटेबल पर्पस के लिए और पायस पर्पस के लिए किया जाए। उसके अधिकार तुरंत ही खत्म हो जाएंगे। उसके साथ साथ उसके जितने भी नीचे के लोग हैं उनके भी, जो भी उसके सक्सेसर्स हैं उनके भी अधिकार टोटली खत्म हो जाएंगे और ना ही उसका फर्दर ट्रांजैक्शन या फिर फर्दर इंटरेस्ट उसमें रहेगा। वहीं पर जब हम ट्रस्ट की बात करते हैं तो ट्रस्ट में क्या होता है, ट्रस्ट में आपके ट्रस्टी जो होते हैं उनके पास ट्रस्ट के बहुत सारे अधिकार होते हैं। कोई भी व्यक्ति जो है खुद भी ट्रस्टी बन सकता है और जो भी स्टैटिक पोर्शन है जहां पर परमानेंट डेडिकेशन को छोड़कर किसी भी पर अदर पर्पस के लिए इस्लामिक लॉ में किसी भी प्रॉपर्टी को ट्रांसफर किया जा रहा है तो वो सारी चीजें जो है किसके अंदर, ट्रस्ट के अंदर काउंट की जाती हैं। वक्फ का सिर्फ एक ही पर्पस है कि आप अपनी प्रॉपर्टी को पूरी तरीके से अल्लाह के नेम पर क्या कर रहे हैं, समर्पित कर रहे हैं। तो ये थी आज की हमारी पूरी क्लास जिसमें हमने वक्फ के कॉन्सेप्ट को क्लियरली समझा। अब एक सबसे इंपॉर्टेंट सवाल ये भी है कि StudyIQ Judiciary life foundation batch 3 जो कि 31 तारीख से स्टार्ट होने वाला है, तो अगर आप उसमें एनरोलमेंट करना चाहते हैं तो किस तरीके से एनरोल कर सकते हैं। चलिए मैं फटाफट से आपको बता देता हूं। सबसे पहले आपको गूगल पर जाना होगा। गूगल पर जाने के बाद आपको सर्च करना होगा StudyIQ Judiciary. जैसे ही आप StudyIQ Judiciary को गूगल पर सर्च करेंगे आपको देखने को मिलेगी ओरिजिनल वेबसाइट, और ओरिजिनल वेबसाइट पर जाते ही आपको लाइफ फाउंडेशन बैच 3 का पोस्टर यहां पर दिखाई देगा। जैसे ही आप लाइफ फाउंडेशन बैच 3 में जाएंगे आपको इसकी कॉस्टिंग 40,000 दिखाई देगी। जब आप बाय now के ऑप्शन पर जाएंगे तो मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको ओटीपी आएगा। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे इस तरीके का इंटरफेस आएगा। 40,000 फिर भी प्राइस दिखा रहा होगा। वहां पर एक ऑप्शन दिखेगा अप्लाई प्रोमो कोड, और अप्लाई प्रोमो कोड में आपको मेरे नाम के 3 अक्षर यूज करने होते हैं। StudyIQ Judiciary के कोर्सेज पर मेरे नाम के 3 अक्षर, that is APU। जैसे ही आप इस कोड को एप्लीकेबल करेंगे ये लाइफ फाउंडेशन बैच आपको 24,999 निन्यानवे का 24 मंथ की वैलिडिटी के साथ दे दिया जाएगा। इसमें आपकी चौबीस बारह मंथ में पूरी लाइव क्लासेस के साथ पूरा कोर्स कंप्लीट कराया जाएगा। और अगर इससे रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है या फिर कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे डायरेक्टली Apurva Sharma ऑफिशियल इस टेलीग्राम पर रीच आउट कर सकते हैं। और ये क्लास की सारे डिटेल नोट्स आपको चाहिए तो आप यहाँ से कलेक्ट कर लीजिएगा, मैंने आपको यहाँ पर ये नोट्स प्रोवाइड कर रखे हैं। ऐसे ही इंटरेस्टिंग सेशंस लेकर मैं StudyIQ Judiciary पर हमेशा आपके लिए हाजिर रहता हूं। क्लास नंबर 10 में इस्लामिक लॉ के एक और किसी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट को जानेंगे। मिलते हैं कल सुबह 11 बजे। Thank you for watching.